अब हम आपको एक घर के लिए होमर देते हैं यह इन इन विशेष कोड़ों के लिए त्रिकोड मिध्य अनुपातों का मान आपको ज्यान करना है यह सारे कोड़ 90 से 360 हंस के बीच में है इसके पहले अब जिरो से 90 हंस के बीच के कोड़ के लिए मान निकाले थे और आज आपको घर के लिए होम वर्क है जैसे 120 है 120 डिग्री है इसको आप क्या लिखोगे 180-60 इसको क्या लिखोगे 180-45 इसको क्या लिखोगे 180-30 यह तो 180-0 या 180-0 इसको 180-30 अभी 180-30 अभी कुछ हमने इसके एंगल बताये थे सबका एक एक question कोई ने कोई बताये होंगे तो आप सारी मान निकालेगा और किसी में कोई दिख करता आएगा तो उसको जरूरर कमेंट बाक्स में जाके पूछिएगा मॉन्टर अलेक्रों लिख दर है 180-180 डिग्री का वेलू 0 आएगा इसका माइनस वन आएगा इसका 0 आएगा यहां 270 माइनस वन होता है काट 270 डिग्री का वेलू 0 होता है और यह अनडिफाइन या नटिफाइन इसको करते हैं और इसींतर से 360 डिग्री के वेलू 0 होगा काट 360 डिग्री का वेलू 1 होगा और इसका वेलू फिर से आप जीरो अपाण जीरो गार्वाज जाएका एक टिक थीन लीग दिये है तीन तो इसके वह औरस होंगे reciprocal होगे तो अब जैसे इसका क्या होगा undefined या not defined जो भी आप लिख सकते हो not defined इसका minus 1 ही होगा इसका reciprocal और इसका फिर not defined इसका minus 1 इसका not defined 0 का इसका 0 होगा फिर यहाँ पे 0 है not defined और परिभासित cross का 1 का 1 ही होगा और इसका फिर not defined तो boundary वाले cases के value उन्हें लिख दिये हैं बाती सब आपको निकार दे होगे क्या लाजिक है निकाल लेगा इसको क्या लिखेंगे इसको दो रास्ते है 270 plus 60 360 minus 30 कौन सा रास्ता पतनाएंगे उन्हें बता ना कि 180 और 360 वाले तो इसको 360 minus 30 कर देंगे और पहले यह देखेंगे चिन देख लिखेगा कि कौन सब कुन किसके धर में है उसका अचीन लिख लिजिएगा प्लस एकी माइनस जैसे यहां से यहां तक दूसरे चतुर थास में है तो साइन और कास्तिक प्लस होंगे बाकी सब रिणाएंगे तो इसमें आप जान लिखें कौन कौन प्लस आएंगे इसको लिख दें है यहां पर यह पास्ति बायागा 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 और बाकी सब निगेटिव आएंगे क्यों किया से यहां तक में, यह किसा कर रहे है, कॉस और सेक का, तो कास वाले तीनों वैलू पास्टिप आएंगे, सेक वाले भी तीनों वैलू पास्टिप आएंगे, बाकी सब निगरिटिव, ठिक है, यह हो गया, अब क्या आएंगे, यह आपको निकालना है, यह आपके लिए होम है ठीक है जैसे कॉसेक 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 1950 दिग्री 1950 डिग्री इसका ये 360 से ज्यादा हुआ न तो 360 से ज्यादा निकाले के लिए क्या करेंगे सबसे पहले 360 से इसमें भाग देदेंगे अगर कॉन कमान 360 से ज्यादा है तो उसमें 360 से भाग देदेंगे ठीक है अब ये कितनी बाज आएगा पांच बाज भाग तो आपको आता ही है ठीक है न घटाईगे कितना बच गया सेज कितना आएगा 150 तो इसको आप लिख सकते हो तो कॉसे 5 इंटू 360 प्लस एक सो पचाज न इसा चोटे क्लास में पढ़े है न गुड़ा बाग तो उसका यूज है तो इसको आप अटा दीजे इसका कोई मतलब नहीं होता पहले 307 से भाग दे दीजिए और इसको इस फाल में लिख दीजिए और जो भी 307 की गुड़क है उसको हटा दीजिए अब इसका मान आपको मालू है नहीं मालू है अभी आपके टेवल बनाकर कर लिया होगा फिर भी हम दिकाल दे लिख दे लिख है क्या लिख इसको किस्से तो ठांस बलेगा दूसरे में 180 degree minus 30 degree ओके 180 degree minus 30 degree क्या होगा कोई चेंज नहीं होगा कास कास में रहेगा लेकिन दूसरे म का वेलू कितना होता है रोड 3 बाई 2 तो कॉसेक 150 डिगरी का वेलू कॉसेक था सरी कॉस लिठा गया यह कॉसेक है कॉसेक का वेलू कॉसेक का वेलू का वेलू का वेलू कॉसेक 30 डिगरी का वेलू कितना होता है यह तो आप 5 लास से पढ़के आए यह हो गया अब इसको ले ले रहे कुछ आपके लिए भी देंगे एक, दो, तीन, चार, पांच तो तीन हम कर रहे हैं दो आप भी करेंगे तब ही तो नहीं आगे तो कुछ यह का तीन नहीं से कर दें दो आप करेंगे क्रास माइनस ग्यारो सो पचीश्ट पिरी सबसे पहले क्या करेंगे तीन सो साथ से भाग दे दीजी क्यों? तीन सो साथ से जाना है नहीं ग्यारो सो पचीश्ट क्या है तीन सो साथ से जाना है कितनी बाद आएगा? तीन बाद आएगा पाइप बस पैतादिस ठीक है? तो इसको अगम दो तो ''Cas minus theta'' है ''Cas minus theta'' इसको जो क्या होता है ''Cas plus theta'' ये तो मौलूम ही होगा ना —110,45 पहले तो ये minus gap कर दीजे फिर इसको क्या देंगे 360 multiplied by 3 plus 45 307 की पुरांक इसको gap कर दीजे क्योंकि 3 चक तर लगाने के बाद हम लोग जहां राते हैं वहीं आ जाते हैं कास्पर्टिफायर का वेलू किता होता है वन अपान रूट टूब एक और ले ले लिए ठीक है एक और कौन सा ले एक ले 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 तीसरा बादा ले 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 आपको दीथ रहा होगा तैन माइनस 1470 dB 10 माइनस चीता क्या होता है पहले तो माइनस का हिसाब कर लिया जाए चलिए माइनस का हिसाब हो गया अब इसको 360 से जाथा कि कम है जाथा पहले डिवाइड कर लिजे 360 से कितनी बाद चाहिए जी तीन बार नहीं चार बार 2440 हो जाएगा कितना बचेगा 30 dB ठीक है तो इसको उन्हों लिख देते है माइनस 10 360 मल्टिप्लाइड बाई 4 प्लस 30 भाग सिखाना नहीं आपको इसको गार कर दिया जा क्यों 360 की मल्टिकूल को हटा सकते है तो इस तरीके से जो आपको हमर दिया गया है अगर आप धर पर कर लेते हो तो फिर किसी भी कौन का मान आप असानी से एक मिनट से कम समय में कुछ सेकेंड के वीदर आप नहीं का सकते लाजिक समझ जाएंगे ना चीए क्या होगा कौन किस चतुर्थांस में पाश्टिव है कौन किसका अगर है दूसरा कब चेंडिंग होता है कब नहीं चेंडिंग होता है तो हम पहले ही कहा है कि आप चेंड जोनों राश्टिव पर जाएंगे भी दूसरे चतुर्थांस में जाता है आप कौन सा राश्टाप नाएंगे 180 माइनर्स ठीटा तीसरे में 180 डिग्री पर जीट और चौते में यही रास्ता आपको हमेशा तैकरनीशी रास्ते पर जाना तभी आपको असानी से निकल जाएंगे तो आप करके प्रेक्टिस करेंगे तिकोर निती के आज की वीडियो और पिछले दो वीडियो को अगर आप देख लेते हैं तो 11th क्लास के लिए मजबूत बेश तयार हो गयागा आपको आगे अब कहीं दिक्कत आने की समावना बहुत कम हो जाएगी क्योंकि आप आगे के जो वीडियो होंगे वो इंटर्मीडियेट क्लास से ही होंगे ये भी आजका वीडियो भी आपके लिए नया था और आगे के जो भी वीडियो मिलेंगे वो आपके लिए बिल्कुल नया रहेंगे तो इसको आपके प्रक्टिस करिए ठीक है? थैंक्यू